नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 1 अगस्त 2022 की हिमाचल प्रदेश की आज की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल मानसून सत्र, सड़कों की बदहाली, कर्मचारियों के मुद्दों सहित मानसून सत्र में गूंजेंगे तीन सौ सतासठ प्रश्न। तो राज्य विधानसभा का मानसून सत्र 10 से 13 अगस्त तक चार दिन के लिए चलेगा। विधानसभा चुनाव से पहले या छोटा सत्र होगा, मगर इसमें विधायकों की ओर से विभिन्न मुद्दे जो है उठाए जाएंगे। कोरोना वायरस, हिमाचल के कोरोना संक्रमितों में ओमिक्रॉन बी ए फोर और बी ए सिक्स वेरिएंट नहीं। तो प्रदेश सरकार ने स्वास्थ्य विभाग को अलर्ट रहने को कहा है। स्वास्थ्य विभाग का कहना है कि बी ए फोर और बी ए सिक्स वेरिएंट तीव्र गति से फैलता है। हिमाचल जुलाई के सरसों तेल का कोटा अगस्त में ले सकेंगे उपभोक्ता। तो गरीबी रेखा से नीचे बीपीएल रहने वाले परिवारों को एक सौ चौंतीस रुपये, गरीबी रेखा से ऊपर एपीएल को एक सौ उनतालीस और करदाताओं को जो है एक सौ उनचास रुपये प्रति लीटर तेल उपलब्ध करवाया जाएगा। एचपी हाईकोर्ट एमएलए के जो है डीओ नोट पर किया प्रिंसिपल का तबादला रद्द। तो हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय ने भोरंज से भाजपा विधायक कमलेश कुमारी के डीओ के नोट पर जो है जारी तबादला आदेशों को जो है नियमों के विपरीत बताया है। हिमाचल वेदर, बारिश से जो है जनजीवन अस्त व्यस्त, तस्वीरों में देखें तबाही, तो तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में जो है लगातार हो रही बारिश से जनजीवन प्रभावित हो गया है। कांगड़ा के मुल्थान के भुजलिंग में बादल फटने से 20 बीघा जमीन पर जो है उगाई गई किसानों की नकदी फसलें गोभी, मूली, धनिया आदि बर्बाद हो गई। वहीं कुल्लू में भारी बारिश से ब्यास नदी में आई बाढ़ से मनाली के बाहंग में 30 घर और दुकानें खाली करवानी पड़ी। मंडी के जो है दबाड़ा में ब्यास का पानी चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे पर आने से यातायात बाधित रहा। ऊना के अम्बोटा में 11 साल के बालक को जो है नाले में बहने से बचा लिया गया। शिमला निजी बस ऑपरेटर 10 अगस्त को करेंगे परिवहन निदेशालय का घेराव। तो ऑपरेटरों का आरोप है कि कई जिलों में जो है प्राधिकरण की बैठकें नहीं हो पाई है, इससे बस मालिकों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एचपी टैट हिमाचल में हजारों अभ्यर्थियों ने दिया टीजीटी नॉन मेडिकल एलटी का टैट। तो स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि टीजीटी नॉन मेडिकल की अध्यापक पात्रता परीक्षा के लिए प्रदेश में छिहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए थे। सीएम जयराम ठाकुर, हाटी समुदाय को जल्द मिल सकता है जनजातीय दर्जा। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि केंद्र सरकार जल्द ही हाटी समुदाय के हितों में उचित निर्णय लेगी। युवा आक्रोश रैली, मुकेश बोले सत्ता में आते ही बहाल होगी पुरानी पेंशन योजना। तो मुकेश अग्निहोत्री ने कहा कि वह माता चिंतपूर्णी की कसम खाते हैं कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार सत्ता में आते ही पुरानी पेंशन स्कीम लागू की जाएगी।
विधायक राजेंद्र राणा ने भाजपा पर बोला हमला, कहा बेरोजगारी पर चर्चा से भाग रही सरकार। तो प्रदेश की जयराम सरकार बेरोजगारी पर चर्चा से भाग रही है। भाजपा सरकार ने नौकरियों को बेचा है तथा जनता से जो है झूठ कहा। पुलिस भर्ती परीक्षा में जांच सीबीआई से करवाई जाएगी, जबकि सच्चाई यह है कि भाजपा सरकार दोषी पुलिस अधिकारियों को बचा रही है। सेब कार्टन पर नहीं थमा आंदोलन, पाँच अगस्त को सचिवालय का घेराव करेंगे बागवान, तैयारियां पूरी। शिंकुला पास में जो है ताज़ा बर्फबारी, म्याड़ घाटी में बाढ़ में फंसा कैबिनेट मंत्री डॉक्टर रामलाल मारकंडे का काफिला। तस्वीरें आप देख सकते हैं। 16,500 फीट ऊंचे शिंकुला पास पर ताज़ा हल्की बर्फबारी होने से तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई। वहीं जनजातीय जिला लाहौल स्पीति के नालों में भूस्खलन होने से एनएच बंद हो गया। किसानों बागवानों को हक दिलाकर रहेगी आप। तो आम आदमी पार्टी किसान विंग के अध्यक्ष अनिंदर सिंह नौटी ने कहा कि बागवानों के समर्थन में सड़कों पर उतरी आम आदमी पार्टी के दबाव में आकर किसान विरोधी प्रदेश के सरकार ने जो है बागवानों को कुछ राहत दी है। सरकार ने बागवानों को पैकेजिंग मटेरियल पर छः फीसदी अनुदान सीधे देने की बात की है। हिमाचल बद्दी के युवक में नहीं है मंकीपॉक्स, रिपोर्ट में हुआ खुलासा। युवक की रिपोर्ट आई नेगेटिव, स्वास्थ्य विभाग ने ली राहत की सांस। तो सोलन जिले के बद्दी क्षेत्र के जो है युवक में मंकीपॉक्स के लक्षण का मामला सामने आया था। युवक की सैंपल लैब में भेजे गए थे, जिनकी रिपोर्ट आ गई है। युवक की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जिससे स्वास्थ्य विभाग ने राहत की सांस ली है। रावी में नारियल व मिंजर विसर्जन के साथ चंबा के ऐतिहासिक मिंजर मेला जो है संपन्न। अखंड चंडी पैलेस से निकली शोभ यात्रा, सीएम जयराम ने की आगवानी। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल के चंबा जिले में मनाए जाने वाले ऐतिहासिक मिंजर मेले का रविवार को रावी नदी में मिंजर विसर्जन की रस्म के साथ समापन हो गया। मिंजर विसर्जन से पहले अखंड चंडी पैलेस से शोभ यात्रा निकाली गई। डॉक्टर राजेश बोले, प्रदेश को महंगाई के दलदल में धकेल रही सीएम, कर रहे कोरी घोषणाएं। डॉक्टर राजेश शर्मा ने जना जाना देहरा की जनता का दर्द, चौकी कला गांव में लोगों से की मुलाकात। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।